Hello everyone, welcome to school lesson. आज हम लोग देखेंगे क्लास सेवेंथ साइंस का chapter 14 electric current and its effect. तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है इलेक्ट्रोमैग्नेट। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में पढ़ने से पहले हम लोग एक एक्टिविटी करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेट को देखने के लिए। तो एक्टिविटी 14.6, इस एक्टिविटी को करने के लिए आपको क्या चाहिए, 75 सेंटीमीटर लेंथ की एक इंसुलेटेड प्लास्टिक या फिर कपड़ा या फिर इनामेल कुछ भी आप ले सकते हैं। और आपको चाहिए फ्लेक्सिबल वायर। फ्लेक्सिबल वायर मतलब जिस वायर को ना बैंड कर सको उस टाइप का फ्लेक्सिबल वायर लेना है। और एक आयरन का नेल लेना है, मतलब एक कील लेना है आयरन का। वो जो कील है उसका साइज़ होना चाहिए six to ten centimetre long, थोड़ा सा बड़ा साइज़ होना चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, वो जो आपने कील जो लिया है, कील में वायर को टाइटली रैप करना है, ठीक है। टाइटली उसके चारों तरफ से इसको रैप करना है। रैप करने के बाद आपको क्या करना है, जो वायर का जो फ्री एंड रह जाएगा उस फ्री एंड के साथ आपको एक बैटरी और एक स्विच को कनेक्ट करना है, as shown in figure 14.19। ये देखिए ये वाला फिगर, इस फिगर में ये देखिए ये जो कील है ये 6 टू 10 सेंटीमीटर लेंथ की कील है। तो आपको क्या करना है, इसमें ये जो कॉयल कॉयल दिख रहा है ये वो फ्लेक्सिबल वायर है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक बैटरी लेना है, एक सेल लेना है। उस सेल के साथ आपको ये जो वायर है, वायर का एक फ्री एंड लाके एक स्विच की थ्रो से, ये स्विच आप सेफ्टी पिन कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, उसकी थ्रो से लाके बैटरी के साथ कनेक्ट करना है। और इधर का फ्री एंड भी लाके इस तरीके से बैटरी से कनेक्ट कर लेना है। अभी आपको क्या करना है, आपको ना कुछ पिन्स लेना है और वो पिन्स लेके आपने जो नेल्स में वायर रैप किया है उसके ऊपर या फिर आप उसके आसपास कहीं भी आप क्या करें, वो उस पिन को, कोई भी पिन जो होते हैं ना जो ऑफिस वगैरह में यूज़ होता है उस टाइप का पिन सब रख दीजिए। रखने के बाद आप अभी ना स्विच ऑन कर दीजिए करंट का। करंट का जो आपने स्विच लगाया था उसको ऑन कर दीजिए। ऑन करने के बाद आप क्या देखेंगे कि जो पिन्स था वो ना ये जो कील है कील की ऊपर की तरफ जा रहा है। तो अभी आप स्विच को ऑफ़ कर दीजिए। जब आप स्विच को ऑफ़ करेंगे तब आप देखेंगे ये जो पिन है ना ये क्लींजिंग करना बंद कर दिया है, ये ऊपर की तरफ अभी नहीं जा रहा है।
तो इस एक्टिविटी में हमने देखा कि जब उस कॉयल की थ्रो से जब Electric Current पास हुआ तो ये ना मैग्नेट जैसा बिहेव करने लगा। ये देखिए, ये जो वायर था इसमें से जब हम लोग ने करंट पास किया तो ये एक मैग्नेट बन गया। तो जब हमने इस, इससे इसका जो करंट पास होने वाला जो स्विच था उस स्विच को जब ऑफ कर दिया तो इसका जो मैग्नेटिक वाला जो प्रॉपर्टी था, मैग्नेटिज्म था, था मतलब होता है कि मैग्नेट वाला जो प्रॉपर्टी था वो, वो लूज़ करने लगा, मतलब खोने लगा। तो इस टाइप के जो कॉइल्स होते हैं उसे इलेक्ट्रोमैग्नेट्स कहा जाता है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और जिसकी हेल्प से सामान जो है एक जगह से दूसरे जगह तक लिफ्ट किया जा सकता है। तो आप लोग ने क्लास सिक्स की थर्टीन चैप्टर में क्रैन के बारे में पढ़ा था। तो वहाँ पे आप लोग ने क्या देखा था कि जो क्रैन होते हैं, क्रैन की एंड में एक इलेक्ट्रोमैग्नेट अटैच होते हैं। तो क्रैन मतलब जो कूड़ा वगैरह में, जो कूड़ा वगैरह उठाने में यूज़ होते हैं ना, वही क्रैन होते हैं। तो क्रैन की लास्ट पार्ट में एक इलेक्ट्रोमैग्नेट होते हैं। वो जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है उसको यूज़ करके जो जंक होते हैं, जो कूड़ा होते हैं, उसमें से जो मैग्नेटिक मटेरियल होते हैं उसको सेपरेट किया जाता है। तो अगर किसी वजह से कभी आँख में एक्सीडेंटली अगर कोई मैग्नेट चला जाता है तो डॉक्टर्स भी जो कम पावर वाला छोटा सा इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज़ करके यूज़ करके वो जो आँख में जो मैग्नेट चले जाते हैं, मैग्नेटिक मटेरियल चले जाते हैं, उसको निकालने में यूज़ करते हैं। आ, उसके बाद बहुत सारे ऐसे टॉयज़ होते हैं, बहुत सारे ऐसे खिलौने होते हैं जो इलेक्ट्रोमैग्नेट से बना हुआ होते हैं। तो अभी हम लोग इलेक्ट्रिक बेल के बारे में देखेंगे। ये जो इलेक्ट्रिक बेल है, इलेक्ट्रिक बेल के बारे में आप लोग जानते हैं, आप लोग फेमिलियर है इलेक्ट्रिक बेल के बारे में। इलेक्ट्रिक बेल में इलेक्ट्रोमैग्नेट होते हैं और जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है, इलेक्ट्रिक बेल है, किस तरीके से काम करते हैं इस बारे में हम लोग देखेंगे। तो फिगर में एक इलेक्ट्रिक बेल का पिक्चर दिया हुआ है, उसमें किस तरीके से सर्किट बना बनाते हैं इलेक्ट्रिक बेल का, वो सारा कुछ दिया हुआ है। तो एक इलेक्ट्रिक बेल बेल में एक आयरन का पीस होता है, coil wound on a iron piece. ये देखिए, ये जो दो जो आपको दिख रहा है, ये दो है आयरन का पीस। आयरन के पीस में ये देखिए वायर को रैप किया गया है, ठीक है। वायर को जब रैप किया जाता है इसमें तो ये जो कॉयल कॉयल बनता है, इस तरीके का आयरन का दो आ, हमने पीस लिया है, उसमें ना इस तरीके से वायर को कॉयल करके रैप कर दिया है। तो ये जो coil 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 wire है, ये इलेक्ट्रोमैग्नेट एज ए इलेक्ट्रोमैग्नेट काम करते हैं। अभी हम लोग क्या करेंगे कि ये देखिए ये देखिए हैमर जैसा कुछ है, हैमर जैसा इस तरीके का जो पार्ट है, इसको हम लोग एक छोटा सा आयरन के स्ट्रिप में रख देंगे। ये है एक आयरन का स्ट्रिप। आयरन के स्ट्रिप में कुछ हैमर्स हम लोग इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे और उसको हम लोग ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है, इलेक्ट्रोमैग्नेट के पास में रख देंगे। तो अभी हम लोग ने कॉयल बना लिया, उसके बाद एक आयरन के स्ट्रिप के साथ हैमर भी लगा लिया। तो अभी ये जो हैमर है, हैमर और हमने जो कॉयल बना लिया, इन दोनों को कनेक्ट करना पड़ेगा, है ना। तो कनेक्ट करने के लिए एक स्क्रू हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। ये देखिए पिक्चर में ये वाला जो है ये एक स्क्रू है। ये जो स्क्रू है ये क्या करेगा, इसको ये जो पार्ट है कॉयल है और ये जो हैमर है इसको कनेक्ट करेगा। कनेक्ट करने के लिए हमने वायर लिया है, यहाँ पे हमने एक सेल यूज़ किया है। तो अच्छे से हमने वायर के साथ ये जो फ्री एंड था वायर का, इस फ्री एंड के साथ हमने स्क्रू को कनेक्ट कर दिया। जब हम लोग ने इसको स्क्रू को इसके साथ कनेक्ट कर दिया, कनेक्ट करने के बाद हम लोग जब इसके थ्रू से, मतलब वायर के थ्रू से जब हम लोग करंट पास करेंगे, मतलब जब हम लोग स्विच को ऑन करेंगे तो क्या होगा, ये जो कॉयल था ये इट बिकम्स एन इलेक्ट्रोमैग्नेट, ये इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगा। और इलेक्ट्रोमैग्नेट बनने के बाद ये क्या करेगा, जो आयरन का स्ट्रिप है जिसके साथ हमने क्या किया था, हैमर को लगाया था, ये जो आयरन का स्ट्रिप है, इस आयरन को स्ट्रिप के आयरन के जो स्ट्रिप है इसको ये ऊपर की तरफ पुल करेगा, ऊपर की तरफ खींचेगा। तो इस प्रोसेस में क्या होगा, जब ये ऊपर की तरफ खींचेगा तो जो हैमर है, हैमर जाके वहाँ पे जो बेल है, बेल में जाके टच करेगा, ठीक है। तो जब हम लोग करंट पास करेंगे इसके थ्रू से, करंट पास करने के साथ साथ ये वाला जो पार्ट है ये ऊपर की तरफ खींचता रहेगा। जब ये खींचेगा तो ये इसमें हलचल होगा, ये जो है ये इसमें वाइब्रेशन होने लगेगा, तो ये जाके ये जो बेल है बेल में जाके साउंड प्रोड्यूस करेगा। तो प्रोड्यूस साउंड, तो ये जो प्रोसेस है इस प्रोसेस में जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है, इलेक्ट्रोमैग्नेट जो क्या कर रहे हैं आयरन स्ट्रिप को पुल कर रहे हैं, ये कभी-कभी पुल करते वक्त टूट भी जा सकते हैं। तो अभी आप क्या करिए, इसमें से आप करंट पास करना बंद कर दीजिए, मतलब आप स्विच को ऑफ कर दीजिए। जब आप स्विच ऑफ करेंगे तब आप देखेंगे कि ये जो साउंड है ये साउंड प्रोड्यूस करना बंद कर दिया है, बंद हो गया है साउंड प्रोड्यूस होना। तो स्विच ऑफ होने के साथ साथ जो कॉयल था वो अभी इलेक्ट्रोमैग्नेट नहीं रहा, तो अभी ये क्या नहीं कर पाएगा, जो आयरन का स्ट्रिप है जिसको वो ऊपर की तरफ खींच रहा था, ये अभी आयरन के स्ट्रिप को अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा और आयरन का जो स्ट्रिप है ये अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाएगा, जहाँ पे वो स्क्रू के साथ फिर से टच हो जाएगा पहले की तरह। तो ये जो है ये इस सर्किट को कंप्लीट करते हैं। अभी हम लोग अगर फिर से इसके थ्रू से करंट को फ्लो करेंगे तो ये फिर से हैमर जाके गोंग को बजाने लगेगा, गोंग फिर से बजने लगेगा। तो this process is repeat in quick succession. तो हम लोग जब इसके थ्रू से करंट पास करेंगे तो ये जो प्रोसेस है ये प्रोसेस रिपीट होता रहेगा, मतलब वो जो गोंग है वो बजता रहेगा बार बार। जो हैमर है ये जाके जाके जब एवरी टाइम उस बेल को बजाएगा, उस बेल को टच करेगा और साउंड प्रोड्यूस होगा, इसका मतलब है सर्किट कंप्लीट हो गया। तो इस तरीके से जो बेल है वो जो मैग्नेटिक बेल होता है वो इस तरीके से रिंग करते हैं। Thank you.